नमस्कार, मैं SUUMANT KASHYAP, grand ASTRO-VASTU expert, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आपके सामने ये मेरा लेटर पैड है जो मैंने अपने महाकाल ज्योतिष केंद्र के नाम से बनवाया हुआ है। कंसल्टेशन के दौरान मैं लोगों को जो REMEDIES देता हूँ वही मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है। सबसे पहले न्यूमरोलॉजी का सेक्शन होता है। यहाँ पे मेरे क्लाइंट का नाम है जो कि मैंने वाइटनर लगा दिया हुआ है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन, इसलिए उनका नाम मैंने पाँच पे सेट किया है। बर्थ डिटेल्स 29 मार्च 1979, रात का 20:45, धुले, महाराष्ट्र। ये उनका लोसो ग्रिड बना हुआ है। इस ग्रिड के आधार पे मैंने ये REMEDIES उनको बताई हैं, क्या-क्या लिखना है। ये साथ ही उनके फर्म का नाम है जो नंबर 6 पे है। ये भी इनके लोसो ग्रिड के साथ ही साथ न्यूमरोलॉजी को भी मैं कुंडली के आधार पे देख के जज करके रखता हूँ। मोबाइल नंबर का भी सेक्शन इसमें होता है, लेकिन चूँकि मोबाइल नंबर उनका सही है इसलिए वो इसमें मेंशन नहीं किया गया है। ये इनकी लग्न कुंडली है, आप तुला लग्न की कुंडली है, ग्रहों का प्लेसमेंट आप देख रहे हैं। अब यहाँ अगला सेक्शन है लाल किताब उपाय, यानी लाल किताब के अनुसार जो उपाय REMEDIES होते हैं वो पूरा मैंने लिखा है। जैसे सूर्य के लिए घर में गंगा जल रखें, बाद में फिर मैंने ग्रहों का नाम नहीं दिया, बंदर को गुड़ खिलाएं, पूजा पाठ नहीं करना है, क्यों नहीं करना, गुरु इनका टेंथ हाउस में है। यदि आप घर में कोई जप तप हवन या कुछ मंत्र जाप ऐसा करवाते हैं और ऐसा सोचते हैं कि आपके लिए अच्छा होगा, तो ऐसे कंडीशन में चूँकि गुरु कर्म भाव में है तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। लेकिन यदि आपका कर्म गुरु से संबंधित है, यानी यदि आप शिक्षक हैं, टीचर हैं, प्रोफेसर हैं और आर्थिक जो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है उसकी आपको कामना नहीं है, तो फिर आप करा सकते हैं। लेकिन शायद ही ऐसा कोई आदमी होगा जिसको ये सुख सुविधा लग्जरी की कामना ना हो। तो ऐसी स्थिति के लिए ये लाल किताब के अनुसार हमने लिखा है, केसर का तिलक लगाना है, पीला कपड़ा एवं सोना नहीं पहनना है। ऐसे सारे 18 पॉइंट्स आपको लाल किताब उपाय के मिलेंगे, जिसमें आप सावधानियां भी समझ लें और उपाय भी समझ लें। दोनों को ही मैंने लिख दिया है पूरी कुंडली के अनुसार, क्योंकि इनको हमेशा फॉलो करना है। अगले पेज पे जब हम आएंगे, इस पेज को जब मैं पलटता हूँ तो यहाँ आपको वैदिक और नाड़ी ज्योतिष का उपाय मैंने दिया हुआ है लग्न कुंडली के आधार पर। किसी भी शिव मंदिर में शनिवार के दिन त्रिशूल का दान करें, क्योंकि जब गोचर चेंज होगा तो उस समय शनि और केतु का एक विशेष कॉम्बिनेशन बन रहा है, जिसके लिए मैंने ये REMEDIES इनको सजेस्ट की है। यदि संभव हो तो घर में गमले में बेलपत्र का पौधा लगाना है, ये भी नाड़ी ज्योतिष का ही उपाय है। रात में दूध नहीं पीना है। यह एक और REMEDIES है जो कि मैं बाद में उनको शेयर करूंगा, कुछ पर्सनल है इसलिए यहाँ नहीं लिखा। ASTRO-VASTU REMEDIES जो कुछ REMEDIES उनको वास्तु में करने, कुछ बॉडी पार्ट्स पे क्या क्या है, जैसे कमर पे काले कलम से एक डॉट बनाना है, ई फाइव में शुक्र ग्रह का सामान रखना है, नाभि के थोड़ा ऊपर सिल्वर कलम से एक डॉट बनाना है, ये एलेवेंथ हाउस के एक्टिवेशन के लिए है। पैर के तलवे में सिल्वर कलम से डॉट बनाना है, सिक्स हाउस के एक्टिवेशन के लिए। सफ़ेद चप्पल और लाल चप्पल पहनना अच्छा रहेगा। सीने पर लाल चंदन का टीका, यह सूर्य में टेंथ हाउस के हीट एक्टिवेशन के लिए। अपना photo E four and S one में लगाएं, ब्लू कलर का अंडरवेयर नहीं पहने। यानी बॉडी पार्ट्स के साथ साथ वास्तु में जो ये REMEDIES करनी है, ये ASTRO-VASTU का सेक्शन हो गया। वास्तु उपाय भी मैंने इनको ऐड कर दिया है, क्योंकि वास्तु में इनका किया नहीं हूँ, लेकिन मुझे पता है इनको वास्तु का नॉलेज है, तो इनकी कुंडली के अनुसार दो तीन चीज़ें यहाँ मैंने ऐड की। एक तो फ्लोर पे नमक छिड़क देना है, सुबह में पोछा लगा देना है, तीन बार ऐसा करना है। ऐसे ही साउथ साउथ ईस्ट में लाल घोड़े का जोड़ा लगाना है। पश्चिम दिशा में कामधेनु गाय लगाना है, कनेक्ट टू सैटर्न, शनि ग्रह से संबंधित इनकी कुंडली में एक योग बन रहा है तो मैंने लिखा है। फिर चौथा नंबर कुछ पर्सनल रेमेडी है जो कि मैंने यहाँ हाइड कर दिया है। अब ये पूरा सेक्शन जो मैंने न्यूमरोलॉजी से स्टार्ट किया, लाल किताब, वैदिक और नाड़ी ज्योतिष, ASTRO-VASTU और वास्तु के उपाय। यहाँ मैं ये बता दूँ, ये जो मैं लिख के जो मेरा ये कंसल्टेशन का प्रोसेस है, इसकी फ़ी मैं लेता हूँ सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। इसमें मैं आपकी कुंडली के आधार पर जितने प्रश्न होते हैं उसका उपाय टेलीफोनिक यानी फ़ोन से बात करते हुए देता हूँ, जो कि इसमें मेंशन नहीं है। ये REMEDIES का सेक्शन है जो इस तरह से मैं REMEDIES पार्ट बाय पार्ट करके देता हूँ। वास्तु वाले उपाय सिर्फ मैं बताता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपके वा-, घर का वास्तु करूँगा, वास्तु का सेक्शन अलग है। ये सिर्फ मेरी तरफ से वास्तु का एक रिकमेंडेशन है आपके लिए। यानी यदि आपके घर का आपके पास सोलह दिशाओं वाला मैप है, आप वास्तु जानते हैं, बाकी सारे वास्तु के करेक्शंस आप कर चुके हैं, यानी आपके घर में कोई वास्तु दोष नहीं है, तो आप इन मेरे द्वारा जो उपाय बताए गए हैं वास्तु वाले सेक्शन के, वो आप कर सकते हैं। इसमें मैं आपके मैप के आधार पे आपके घर में कुछ भी सजेशन नहीं दूंगा, क्योंकि वास्तु कंसल्टेशन एक अलग मैटर है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। यदि आप इस प्रकार से कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बने रहिए, मिलते हैं कुछ और वीडियोस के साथ। धन्यवाद।